दिनों से एक नाम काफ़ी चर्चा में है, जिनका कि नाम है rizwanahasan. rizwanahasan जो कि bangladesh से बिलोंग करती है और जिनको कि the international women of courage award के लिए नॉमिनेट किया गया है, जिनको कि अवार्ड मिलने वाला है। तो क्या है ये international women of courage award, I W O C award, जो कि rizwanahasan को मिलने वाला है? इसी के बारे में आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो बिगिनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। अगर मैं international women of courage award की बात करूं, इसका एस्टेब्लिशमेंट 2007 में हुआ था। That means 2007 से अवार्ड दिए जा रहे हैं और कौन देता है? US department, that means United States के द्वारा ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं कहूँ तो अब तक यूएस के, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स के द्वारा ये जो अवार्ड्स हैं वो 170 से ज़्यादा के आसपास महिलाओं को दिए जा चुके हैं, जो कि 80 कंट्रियों से बिलोंग करती हैं। That means कि आप समझ चुके होंगे कि ये सिर्फ वहाँ की कंट्री, वहाँ उनकी कंट्री के से रिलेटेड वुमेन्स को नहीं दिए जाते, ये इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं, तो ये ऑल ओवर द वर्ल्ड जो वुमेन्स लाई करती हैं, that means कि जो डिजर्व करती हैं, उन महिलाओं को ये अवार्ड या ऑनर से सम्मानित किया जाता है। ठीक है, तो जिसमें कि अब तक 170 महिलाओं को ये अवार्ड, 180 कंट्रियों की 170 महिलाओं को अवार्ड दिए जा चुके हैं, सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। इस साल का अगर मैं बात करूं कि 2022 की जो सेरेमनी है आपका जो international women of courage award की, वो 14 मार्च 2022 को होने वाली है। इसका आपको पता है अनाउंसमेंट पहले हो जाता है, बट अवार्ड सेरेमनी कब होगी? 14 मार्च 2022 को। बट कोविड पेंडेमिक की वजह से जो अवार्ड सेरेमनी है वो क्या होगी? एक वर्चुअल सेरेमनी के थ्रू होगी, जिसमें कि क्या 12 महिलाओं को सिलेक्ट किया गया और उनको इस बार ये अवार्ड मिलने वाला है। कौन कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं, ये सारी चीजें हम आगे अभी बात करेंगे, सो वीडियो में प्लीज बनी रहिए। अगर मैं वैसे जनरली बात करूं तो वैसे हर बार ये जो अवार्ड्स हैं वो वॉशिंगटन डीसी में दिए जाते थे और वहीं पर जितनी भी जो महिलाएं हैं जिनको कि अवार्ड से सम्मानित किया जाना है उनको वहां पर डिनर पर बुलाया जाता था और वहीं पर एक पूरा एक क्या नाम है कह सकती हो कि प्रोग्राम कंडक्ट किया जाता था जिसमें कि उनको सम्मानित किया जाता था। क्लियर। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ये जो अवार्ड है ये महिला उन महिलाओं को दिया जाता है जिन्होंने कोई एक्सेप्शनल करेज, मतलब एक तरीके से कुछ अनोखा कार्य किया हो अपनी सोसाइटी के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, लोगों के जीवन को सुधारने के लिए, ठीक है ना। That means कि ह्यूमन राइट्स को लेकर, gender equality, equity, peace, justice, किसी भी कंटेस्ट में उन्होंने जो भी सराहनीय कार्य किए हैं उसको लेकर ये अवार्ड दिए जाते हैं। इस बार के जो अवार्ड है वो US secretary of state Antony J Blinken के द्वारा दिए जाएंगे। ठीक है ना। ये जो अवार्ड सेरेमनी है वो उनके द्वारा होस्ट की जाएगी और इस अवार्ड सेरेमनी में उनके साथ जो फर्स्ट लेडी है यूनाइटेड स्टेट्स की, कौन है? डॉक्टर जिल बाइडन, जो कि जॉन बाइडन की वाइफ है, वो क्या करती है? फीचरिंग रिमार्क्स देने का काम करती है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं वो कौन कौन महिलाएं हैं जिनको कि अवार्ड से सम्मानित किया गया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 12 महिलाओं को दिए गए हैं। इसमें हम अपनी इस वीडियो में कुछ के बारे में, that means कि नाम मैं आपको सबके बताऊंगी, उनके बारे में कुछ एक इन्फॉर्मेशन भी हम शेयर करेंगे, ज्यादा तो नहीं बट कुछ खास इन्फॉर्मेशन। सबसे पहले बात करते हैं rizwanahasan के बारे में, जो कि bangladesh से बिलोंग करती है और जिनको 2009 में टाइम, टाइम मैगजीन की लिस्ट में भी रखा गया था, जिसमें कि आपको ना टाइम मैगजीन हीरोइक्स की एक लिस्ट निकालती है उसमें भी रखा गया था। इसके अलावा इन, इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड भी 2012 में मिल चुका है। पेशे से एक lawyer हैं और इसके अलावा ये chief executive of Bangladesh environmental lawyers association भी हैं, ठीक है ना, उसके चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं। इसके अलावा इन्होंने बेसिकली अगर मैं कहूँ तो जो काम किया है वो एनवायरनमेंट को सेफगार्ड करने के लिए किया है और bangladesh में जो रह रहे जो मार्जिनलाइज्ड बांग्लादेशी हैं उनके लिए, उनके अधिकारों के लिए उन्होंने कार्य किया है। इसके अलावा इन्होंने क्या है काफ़ी सारे सक्सेसफुल कार्य किए हैं डिफॉरेस्टेशन को लेकर, पोल्यूशन को लेकर, अनरेगुलेटेड शिप ब्रेकिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अनरेगुलेटेड शिप ब्रेकिंग के लिए भी इन्होंने केस लड़े हैं। इसके अलावा इलीगल लैंड डेवलपमेंट को लेकर भी इन्होंने अपने केस लड़े हैं, ठीक है, मतलब कि कह सकते हो कि कार्य किया है। इसके अलावा एक और नाम आता है भूमिका श्रेष्ठा, जो कि नेपाल से बिलोंग करती है, जो कि एक ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट है, जिन्होंने वहां पर जो ट्रांसजेंडर्स हैं, उन जो जेंडर माइनॉरिटी है ना, उनके अधिकारों की बात की है, उनके जस्टिस की बात की, और उनके इसी क्या नाम है कह सकते हो इनिशिएटिव के बाद से 2007 में नेपाल की जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने एक रूल पास किया था जिससे कि जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनको एक थर्ड जेंडर या फिर अदर जेंडर के थ्रू उनको एक नागरिक के डॉक्यूमेंट्स वगैरह, उनके एज अ नागरिक उनको डॉक्यूमेंटेशन, वेरिफिकेशन सब उनको एक कह सकते हो आइडेंटिटी दिलाने में पूरी मदद की है। इसके अलावा आती हैं बर्मा की आई थेंजर मोंग, जो कि मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती है। बेसिकली कह सकते हो कि डेमोक्रेटिक के, डेमोक्रेसी के फेवर में काफी ज्यादा है, ठीक है, उसको लेकर इन्होंने काफी सारे कार्य किए हैं। नेक्स्ट है ब्राजील से सिमोन सिबुलियो डे नेसिमेंटो, ठीक है, इनका वाइटल रोल है कम्बेटिंग और इनका किसमें, कम्बेटिंग ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में, ड्रग ट्रैफिकिंग में, ठीक है ना, और इसके अलावा एक कैप्टन भी है मिलिट्री पुलिस एंड प्रोसिक्यूटर, ठीक है ना, मिलिट्री पुलिस की, और इसके अलावा एक प्रोसिक्यूटर भी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी कंबो, हाँ, कोलंबिया की जोसेफिना क्लिंगर जुइंगा, जो कि एफ्रो कॉमेडियन कंबोडियन जो लोग हैं ना उनके अधिकारों की और एनवायरनमेंट को डिफेंड करने का काम करती हैं, उस फील्ड में इनका सराहनीय कार्य। नेक्स्ट है तैफ सैमी मोहम्मद, जो कि इराक से बिलोंग करती है, जिनको वहां की आयरन विमेन भी कहा जाता है, उनका दर्जा मिला हुआ है। इन्होंने क्या है बेसिकली ये क्या रह चुकी है एक तरीके से जो करप्ट प्रैक्टिसिंग है ना, डेप्यूटी जो, जो एक तरीके से कह सकते हो कि भ्रष्टाचार है ना बहुत ज्यादा फाइनेंस के कंटेक्स्ट में, उसको लेकर उन्होंने काम किया और इसी के थ्रू वो क्या है डेप्यूटी फाइनेंस मिनिस्टर भी 2019 में रह चुकी हैं और deputy director general of budget department भी रह चुकी है 2005 में। नेक्स्ट है लिब्रिया की फेसिया ब्योंग हैरिस, जो कि जेंडर बायस्ड जो वायलेंस है ना कहाँ पे, लिब्रिया में, उस चीज के अगेंस्ट है। नेक्स्ट है लीबिया, पहला था लिब्रिया, अब है लीबिया की नजला मोगुश, जो कि फर्स्ट फॉरेन मिनिस्टर लीबिया की रह चुकी हैं। नेक्स्ट है डोइना गेहरमान, जो कि मालदोवा से बिलोंग करती हैं और ये किस कंटेक्स्ट में काम, domestic violence and gender based violence की, ये कह सकते हो वो जो जिन लोगों ने ये चीज़ें फेस की है उनको ये प्रोटेक्ट करने का, उनके लिए एक सेवियर का काम करती है। नेक्स्ट रोमानिया की कार्मन गोरेचे, जो क्या करती है वह महिलाओं के अधिकारों को प्रमोट करती हैं। इसके अलावा है साउथ अफ्रीका की रोगेचेंडा पॉसियो, जिस जो क्या एक तरीके से जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, gender biased, gender based violence है, मर्डर है, इन सब चीज़ों के ये अगेंस्ट हैं। इसके अलावा ये पीस, जस्टिस वगैरह को सपोर्ट करती हैं और इन्हीं चीज़ों को लेकर उन्होंने अपने कार्य की है। नेक्स्ट है वियतनाम की पाम दोन ट्रैंग, जो कि क्या है, एक रिकग्नाइज्ड, इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड ऑथर है, ब्लॉगर है, जर्नलिस्ट है, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर है। ये कह सकते हो कि अपनी कलम की ताकत के थ्रू ये क्या करते हैं, महिलाओं के अधिकारों की बात करती हैं। तो इस तरीके से ये वो बारह महिलाएं हैं, ये उन, उन देशों के नाम है जहां से बिलोंग करती है जिनको कि इस बार का the international women of courage award मिलने वाला है। इसी तरीके से हमारे India में भी क्या आपको पता है, महिला दिवस के अवसर पर, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर नारी शक्ति पुरस्कार भी दिए गए। किनको दिए गए हैं इससे रिलेटेड लिस्ट भी हमारे चैनल पर अपलोड हो चुकी है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thanks for watching and good luck student.